नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM HUB में। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कृपया जल्दी से जाओ और सब्सक्राइब करें तथा बाजू में जो बेल आइकन है उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि CGPSC और VYAPAM की लेटेस्ट अपडेट आपको इस माध्यम से जल्दी मिल सके। जिन्होंने फेसबुक और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक दिया गया है, आप वहाँ जाके ज्वाइन हो सकते हैं। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं। CGPSC में कौन से विभाग से 90 पदों की भर्ती के लिए प्रस्ताव CGPSC के पास आ चुके हैं और CGPSC कभी भी विज्ञापन जारी कर सकता है। और भी विभाग से आए हुए हैं, परंतु आज हम इसी विभाग के बारे में बात करेंगे, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो हम चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि मैं आप सभी लोगों को बोलता था कि वैकेंसियाँ आएगी और बहुत जल्द आएगी। मैंने आपको ये भी कहा था कि जून में भी वैकेंसी आएगी, जुलाई में भी वैकेंसी आएगी, अगस्त में भी वैकेंसी आएगी। जून से आपका वैकेंसी निकलना स्टार्ट हो जाएगा। इसी कड़ी में सबसे पहले मैं आपको 90 पदों की भर्ती से संबंधित जानकारी देने से पहले कल CGPSC ने व्यवहार न्यायाधीश के 32 पदों के लिए लिखित परीक्षा का जो परिणाम है वो जारी किया है। इससे क्या है कि देखिए, CGPSC ने 2020 में जितनी भी परीक्षाएं ली थी, चाहे वो सहायक संचालक जनसंपर्क या हो असिस्टेंट प्रोफेसर या हो जो असिस्टेंट इंजीनियरिंग का बोलना चाहिए, है ना, राज्य सेवा, अभियांत्रिकी सेवा, ये वाला जो वैकेंसी है, और भी बीमा चिकित्सा और पशु चिकित्सा, ऐसा करके 5 से 6 एग्ज़ाम लिए थे 2020 में। उन सब में सभी के रिजल्ट जारी कर दिए गए थे, बस इसी का बचा था व्यवहार न्यायाधीश का। इसका भी रिजल्ट अब जारी हो चुका है। अब CGPSC के पास 2020 में हुए जितने भी एग्ज़ाम थे सारे सारे इसके रिजल्ट घोषित हो चुके हैं। सिर्फ एक रिजल्ट बाकी है, वो है 2019 जो मेंस का रिजल्ट, वो भी बहुत जल्द आने वाला है। दूसरी महत्वपूर्ण बात जैसे है कि जो CGPSC मेंस का जो हाई कोर्ट में केस है वो उसकी सुनवाई आज 17 तारीख को होने वाली है। 17 तारीख को होने वाली है उसकी सुनवाई, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि CGPSC से जो बात निकल के आ रही है कि CGPSC मेंस की डेट जो है वो इस सुनवाई के बाद जारी होगी। ये सुनवाई जैसे ही होगी CGPSC अपना मेंस का डेट जारी कर देगा, ऐसा बताया जा रहा है। कई लोग बोल रहे थे कि CGPSC मेंस का जो डेट है वो कोर्ट के केस के कारण नहीं जारी होगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। CGPSC पिछले बार भी जो है रिजल्ट जो है एग्ज़ाम का डेट जो जारी कर दिया था और इस बार भी जो है मेंस का जो, परि, जो परीक्षा का दिन है वो भी जो है शेड्यूल वो जारी कर देगा, वो बहुत जल्द जारी करेगा जैसे ही ये सुनवाई कंप्लीट होगा। तो ये जो बहुत दोनों बहुत बड़ी अपडेट थी। अब CGPSC जितने भी एग्ज़ाम हो, चाहे सहायक कुल सचिव हो, चाहे ACF का एग्ज़ाम हो, या और भी दो तीन एग्ज़ाम जैसे, जैसे कि असिस्टेंट प्रोफेसर मेडिकल का जो बचा है, उन सभी के जो एग्ज़ाम हैं अब उसके शेड्यूल वो धीरे धीरे जारी करेगा।
CGPSC के सभी एग्ज़ाम जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे और फिर वो कंटिन्यू चलेंगे। अब हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं। CGPSC में मैंने आपको कहा था कि देखिए बहुत से विभागों में पद खाली है और जो उसकी भर्ती के लिए प्रस्ताव आ चुके हैं। VYAPAM के पास भी प्रस्ताव आया है और CGPSC के पास भी प्रस्ताव आए हैं। अभी चूँकि चीज़ें अब 100% जो आप लोगों को मालूम है कि अब 100% अधिकारी कर्मचारी जो है वो कार्यालय में जाएंगे, इसी स्पीड के साथ अब आप देखेंगे कि आज से, आज से ही बहुत फास्ट काम होना चालू हो जाएगा। चारों तरफ वैकेंसियां आपको देखने को मिलेंगी, चाहे वो CGPSC हो, चाहे वो VYAPAM हो या चाहे वो पुलिस डिपार्टमेंट हो, चारों तरफ से आपको वैकेंसियां देखने को मिलेगी। कांग्रेस सरकार के अब ढाई साल हो चुके हैं, चूँकि भर्तियां करने में एक साल लगता है, इसी वजह से आज से ही देख लीजिएगा वैकेंसियां आपको देखने को मिलेगी। पहली बात, सकारात्मक सोच याद रखिएगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात, मैं आपको कुछ जो स्वीकृत पद और कुछ मैं एक विभाग के बारे में, देखिए विभाग के बारे में जानकारी रहती है परंतु वो इतनी कॉन्फिडेंशियल रहती है कि अगर उसको बताया जाएगा तो जो बोलना चाहिए चीज़ें सही नहीं रहेगी। इसी वजह से देखिए जो चीज़ें सार्वजनिक रूप से होती है मैं कोशिश करता हूँ वही चीज़ें मैं आप लोग के सामने प्रूफ के साथ रखूँ। तो देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जो स्वीकृत पद है मैं उसकी पहली बात करता हूँ। देखिए आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, मुख्य अभियंता के छः स्वीकृत पद है जिसमें कि दो भरे हैं और चार रिक्त हैं। ये मुख्य अभियंता। अधीक्षक अभियंता सिविल का देखिए बीस पद स्वीकृत है और उन्नीस जो है भरे हैं और एक पद खाली है। अधीक्षक अभियंता विद्युत यांत्रिकी मतलब मैकेनिकल वाला है ये, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए जो है दो पद रिक्त स्वीकृत है और दो पद रिक्त है। इसी के साथ कार्यपाल अभियंता के बयासी पद स्वीकृत है, पचपन भरे हैं और सत्ताईस रिक्त है। कार्यपाल अभियंता के नौ पद स्वीकृत है, सात पद भरे हैं और दो पद रिक्त है। सहायक अभियंता सिविल के चार सौ चार पद स्वीकृत है, तीन सौ छिहत्तर भरे हैं और अंठावन रिक्त है। सहायक अभियंता सिविल संख्या इकहत्तर के दो सौ छह पद भरे हुए हैं, इसमें कोई भी पद खाली नहीं है। सहायक अभियंता विद्युत यांत्रिकी के तिरपन पद भरे हैं, स्वीकृत है और इकतीस भरे हैं और बाईस रिक्त है। उप अभियंता सिविल के जिसका पेपर VYAPAM लेता है, ठीक है, तेरह सौ तीन पद स्वीकृत है, पाँच सौ छः भरे हैं और संतानवे रिक्त है। उप अभियंता विद्युत यांत्रिकी के एक सौ तिहत्तर पद स्वीकृत है, एक सौ पैंतीस भरे हैं और रिक्त जो है अड़तीस है। तो देखिए यहाँ पे इतने पद स्वीकृत और इतने पद खाली है, मैंने आपको बता दिया। पहली महत्वपूर्ण। दूसरी महत्वपूर्ण मैं आपको ये बताना चाहूँगा जो आपकी जानकारी में नहीं होगा, किसी भी विभाग में भर्ती, अगर आप सोच रहे होंगे कि देखिए सौ पद खाली है तो सौ पद के लिए भर्ती निकलेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। किसी भी विभाग में ऐसा नियम है कि दस परसेंट उस विभाग में, जैसे कि सौ पद है तो सौ पद का जो दस परसेंट मतलब दस पद वो रिजर्व रहेंगे। रिजर्व मतलब वो खाली ही रहेंगे।
ऐसा नहीं कि उसमें सौ में सौ भर जाएंगे, दस पद हमेशा उसको विभाग खाली रखे रहता है। अब देखिए मैंने आपको इतने पद बताए, उसमें से मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि अभी जो ये जो किस विभाग का है ये भी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। इसी के साथ अन्य विभागों के भी इसी प्रकार से जो मैंने आपको पहले बताया था और आगे भी बताऊंगा कि कौन से कितने पद स्वीकृत और कितने पद रिक्त और कितने पद भरे हैं। तो ये जो बोलना चाहिए चीज़ें हैं वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे इतने पद खाली है और इतने पद भरे हैं, और ये जो पद है जुलाई में, इस साल जुलाई में बहुत से लोग रिटायरमेंट होंगे, पहली बात। दूसरी बात, अगले साल बहुत से लोग रिटायरमेंट होंगे और 2023 में भी बहुत सारे लोग रिटायरमेंट होंगे। ठीक, करीबन ये जो विभाग है, जैसा कि ये जो विभाग है सिंचाई विभाग, मैंने आपको पहले भी बताया था सिंचाई विभाग में अमीन का पद, जल संसाधन विभाग में अमीन का पद बताया था जो कि VYAPAM का था, और ये भी इंजीनियरों के लिए है सिंचाई विभाग, जिसमें बताया गया है कि चौरासी परसेंट पद तेईस माह में हो जाएंगे खाली और सिर्फ सोलह परसेंट बाकी होंगे। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, देखिए यहाँ पे बताया गया है कि सीधी सी बात है, दो हज़ार पद स्वीकृत है, जिसमें कि अभी वर्तमान में तेरह सौ पद बोलना चाहिए क्या है भरे हुए हैं, जो कि तेईस माह बाद नौ सौ पद खाली हो जाएंगे। मतलब तेरह सौ में नौ सौ फिर खाली होगा, तो चार सौ पद, जो चार सौ पद है वो बचे। अब वो चार सौ पद ही बचे रहेंगे, बाकी सब खाली हो जाएंगे। और इसमें सिर्फ इंजीनियरिंग की बात, इंजीनियर की बात नहीं हो रही है, चाहे वो सहायक ग्रेड तीन की बात हो, अमीन भर्ती की बात हो, या अन्य जो सिंचाई विभाग से संबंधित जो भी है उनसे विभाग। तो ये जो चीज़ें हैं आप लोगों के लिए अच्छी बात है, अच्छी बात भर्ती के लिए है। इसी के संबंध में CGPSC के अध्यक्ष ने भी ये बातें कही जो आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। उन्होंने कहा है, जैसे कि आप सभी को मालूम है, स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस अभी हुआ है, उसका इंटरव्यू भी नहीं हुआ है, परंतु उस विभाग में 2021 की असिस्टेंट इंजीनियरिंग भर्ती का भी विज्ञापन जो प्रस्ताव है वो सीजी अनुमति के साथ CGPSC को भेज दिया है। वित्त विभाग की अनुमति मिल गई है और CGPSC के पास प्रस्ताव जा चुका है। चूंकि ये नब्बे पदों के लिए, नब्बे पदों के लिए ये प्रस्ताव फिर से स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस का गया हुआ है और विभाग इसमें और पद बढ़ाने के जो है वो बढ़ाना चाहता है, इसी वजह से ये जो विज्ञापन है वो जारी नहीं हो रहा है। कुछ दिन में जारी हो जाएगा। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बात CGPSC के अध्यक्ष कह रहे हैं। आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, देखिए यहाँ पे उन्होंने कहा है कि जो लोग की नब्बे पदों के लिए भर्ती का पत्र आया है और विभाग उस पद को और बढ़ाने की बात कह रहा है, जितनी जल्दी हमको पत्र मिलेगा हम उसी हिसाब से परीक्षा की तैयारी करेंगे। तो देखिए यहाँ पे यही चीज़ वहाँ उन्होंने कहा है, ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट था। तो देखिए यहाँ पे यही चीज़ें हैं कि ये सब चीज़ें यहाँ बताया गया है कि ये जो सिंचाई विभाग है, पहले जो ये जो सेटअप है दो हज़ार एक दो जो का जो सेटअप है वो है। चूँकि आप सभी जानते हैं कि इतना विकास कार्य छत्तीसगढ़ में हुआ है, सिंचाई विभाग पहले सिंचाई क्षमता अलग थी और अभी जो सिंचाई क्षमता है बहुत 22 लाख हेक्टेयर 20 लाख हेक्टेयर हो चुकी है। तो कहना चाहिए उस हिसाब से फिर उतने कर्मचारी और अधिकारी की भी आवश्यकता है और नए सेटअप और नए पद स्वीकृत करने की भी आवश्यकता है, इसमें यही सब बताया गया है। तो ये CGPSC में इसके साथ साथ और दो तीन प्रस्ताव भी आने को है। तो यही आप लोगों को बहुत ही अच्छी खबर है आप लोगों के लिए कि अब जो भर्तियां हैं आप लोगों को इतनी भर्तियां देखने को मिलेंगी अलग-अलग योग्यता वालों के लिए कि आप अपनी तैयारी करने में आपको समय मतलब नहीं मिल पाएगा। तो आप लोगों के पास जितना भी समय है आप अच्छे से तैयारी करें। तो यही जो आप लोगों को जानकारी देना था। तो आप अपनी सकारात्मक सोच के साथ, आप सकारात्मकता के साथ अपनी तैयारी करें, यही एक संदेश आप लोगों को देना था। और भर्तियां आएगी, जरूर आएगी। आप नकारात्मक लोगों से दूर रहें, सकारात्मक सोचें, सकारात्मक करें। आज का वीडियो यहीं तक। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।